पंद्रा जून दो पहर दो बजे गलवान घाटी हिमालाई की उचाईयों पर भारतिय सीमा का एक सुदूर वीरान इलाका कॉर्पल एहमद बेज को खबर देते हैं कि फॉवर्ट पोस्ट से जंडा नदारत है सर्थ देखें वहाँ और भी है परवतों पर उस्तिक फॉची कमांडो अखेले में दुश्मत जैनिकों ने इसने पत्थरों की आज लेकर फॉची यूनिट पर हवा मोल दिया कबिर बेसकार स्कॉर्ट 3 का भारतिय श्यात्रग उस पैटियों से सामना हुआ रिपेट स्कॉर्ट 3 का दुश्मत उस सामना हुआ भूखे भूस खलत से गिरे पत्थर और चट्टा और अधेरा चा गया छे गंडे बाद जब लेटनेंट सिंग की आँख खुली तो उनका सर चक्रा रहा था पहार से हुई पत्थरों की उस बौचार से खरोचों और घावों के साथ उनके सर पर भी चोड़ाई थी एहमद धिलो रवी फिर भी उनकी हालत उन दोनों फौजी भाईयों से बैतर थी जो उनके पास बर्फ में शहिर हो चुके थे कम से कम वो जिन्दा तो थे भारतिय सेना बिना लड़े कभी हार नहीं मानती और फौजी कभी पीछे नहीं हटता ये लड़ाई ऐसे खत नहीं होगी मैं ऐसा होने ही नहीं दूँगा बहादुरी भाईचाने और भारत के लिए फौजी मेरे भाईचाने तुम जहां भी हो मैं तुम्हें ढून दोगा लगता है आज मुझे लड़ाई की उस पार जाना होगा पुमार भार भारत करेंट सुげ कर दो एंग हार यहार इंग हार यहार युरा युरा है लिखनें लिखनें! में लिखनें आरोी इतीा! कभर दो, कार लूह seconds! भरूहाएदो झाल झाल